आज हम बात करेंगे मुख्यपर्व वीपावली की तमसो माज योतिरगमे यानि अंदिकार से प्रकाश की ओर जाने का संदेश लेकर आती है हर साल दीपावली ये रोश्नी का त्योहार है प्रकाश का पर्व भगवान बुद्ध ने कहा है आपो दीपो भवह आप स्वयम ही प्रकाश बन जाएए सभी वे और उपनिशद भी यही कहते हैं आप सभी प दीपावली को धन और सम्रिध्धि की देवी लक्षमी से जुला हुआ माना जाता है इसलिए इस दिन देवी लक्षमी की पूजा की जाती है लक्षमी जी के साथ बाधाओं को दूर करने वाले शुरी गणेश विद्या की देवी सरस्वति जी और धन प्रबंधक शुरी करते हैं ब्रहम्पुरान के अनूसार कार्टिक अमवस्या की अधिरात्री में महालक्ष्मी सवयं भोलोप में आती हैं और प्रते एक सध्डग्रहस्त के घर में विचरन करती हैं जो घर हर प्रकार से स्वच्छ, शुध और सुन्दर तरीके से सुसजित और प्रकाश्युक्त होता है वहां अंश रूप से ठहर जाती है इसलिए इस दिन घर बाहर को खुब साफ सुथरा घर के सजाया सवारा जाता है पुराणों के अनुसार देवताओं और दानवों द्वारा शीर सागर के मंधन से उत्पन लक्ष्मी जी ने दीपावली की रात को ही विष्णुजी को अपने पती के रूप में सुना था और उनसे विवाह किया था इसलिए ये उत्प सब मनाया जाता है दीपावली का पर्व श्री विष्णु की बैकुंट में वापसी के दिन के रूप में भी मनाया जाता है माना जाता है कि 14 वर्ष का वनवास पूरा करने के बाद कार्टिक मास की अमावस्य तिथि को श्री राम अयुध्या वापस लोटे थे अयुध्या वासियों ने अपने प्रियराजा राम के आगमन पर बहुत उल्लास के साथ उनका स्वागत किया था सारी नगर में घी के दीपक जलाए गए थे जिससे अमावस्या की घनी काली रात भी जगमगा उठी थी तभी से हर साल इस्तिथि को दीपर्व के रूप में मनाया जाने लगा जरा सोचिए श्री राम के स्वागत में आयोध्या को सजाने की तयारियां कितने पहले से शुरू हो गई होंगी तभी तो आज भी लोग कई सप्ताह पहले से ही दीपावली की तयारियां आरंभ कर देते हैं दीपावली के बारे में एक और कहानी प्रशिलित है कि इस दिन भगवान शुरी विश्नु ने वामन अफ्तार लेकर राजा बली से माता लक्ष्मी को मुक्त करवाया था एक और पौरानिक कथा के अनुसार शुरी विश्नु ने नर्सिंग रूप धारण कर हिरने कश्चप का वद किया था महा भारत के अनुसार जब कौरफ और पांडवों के बीच होने वाले चौसर के खेल में पांडव हार गए तब उन्हें 12 वर्ष का वनवास और एक वर्ष का अग्यातवास दिया गया था पांचों पांडव अपना वनवास समाप्त कर इसे दिन वापस लोटे थे उनके लोटने की खुशी में दीब जलाकर उत्सा के साथ दीपावली मनाई गई थी दीपावली में ज्यादा तर लोग नई वस्तुमें खरीते हैं और अपने दोस्तों और परिवार के सदस्यों को उपहार देते हैं दीपावली मिलजुल के मनाने का त्योहार है लोग आपस में एक दूसरे को उपहार देते हैं फर्ष दर्वाजों पर रंगोली सजाई जा मालक्षमी की जगा माकाली की पूजा होती है भारत के कुछ पश्चमी और उत्तरी भागों में दीपावली का त्योहाथ नए वर्ष की शुरुआत के रूप में मनाते हैं पद्मपुरान और इसकंद पुरान में भी दीपावली के बारे में बताया गया है दीए को इसकंद पुरान में सूर्य के हिस्सों का प्रतिनिधित्व करने वाला माना गया है जीवन के लिए रकाश और उर्जा प्रदान करने वाला सूर्य कारतिक माह में ही अपनी स्थिति बदलता है दीपावली पर्व का एतिहासिक महतोवी है बताया जाता है कि राजा विक्रमा दित्य का राश्तिलत इसी दिन किया गया था जिससे दीपावली का महत्व और खुशियां कई गुना बढ़ गई जैन मतावलंबियों के अनुसार 24 में तीर ठंकर महावीर स्वामी को कार्थिक अमावस्या की तिति को मोख्ष की प्राप्ति हुई थी इसी लिए जैन समाज द्वारा दीपावली का पर्व महावीर स्वामी के निर्वान दिवस के रूप में मनाया जाता है इसी दिन संध्या काल में महावीर स्वामी के प्रथम शिश्य गौतम गणधर को कैवल्य ज्यान की प्राप्ति हुई थी सिखों के लिए भी दीपावली बहुत महात्पून है इस दिन को सिख धर्म के तीसरे गुरू अमरदास जी ने लाल पत्र दिवस के रूप में मनाया था जिसमें श्रत धालू गुरू से आशिरवाद लेने पहुँचे थे इसके अलावा वर्ष 1577 में अमरदासर के हरमंदर सहब का शिला न्यास भी दीपावली के दिन ही किया गया था ये सिख धर्मावलंबियों का सबसे पावन धार्मिक स्थल और प्रमुग गुरुद्वारा है जिसे दर्बार साहिब या स्वन मंदे भी कहा जाता है सिख धर्म के इतिहास में इस दिन का महत्व और भी बढ़ जाता है 1619 में इसी दिन सिख गुरु हरगोबिंद जी को गौलियर के किले से बावन राजाओं के साथ मुक्त किया गया था इसलिए इस पर्व को सिख समाज बंदी छोड़ दिवस के रूप में भी मनाता है करते समय समाधिली थी भारतिय संस्कृति के महान जननायत स्वामी दयानंद सरस्वती द्वारा आरिस समाज की स्थापना भी इसी दिन की गई थी इस कारण भी दीपावली का तिवहार कुछ अलग ही महत्व रखता है दीपावली के दिन ही स्वामी दयानंद सरस्वती ने अजमेर के निकट अवसान लिया था दीन इलाही के प्रवर्तक मुगर समराट अकबर के शासनकाल में दौलत खाने के सामने चालीज गस उचे बास पर एक बड़ा आकाशीब दीपावली के दिन लटकाया जाता था बाच्छा जहांगीर भी दीपावली धूमधाम से मनाते थे मुगल वंश के अंतिम समराट बहादुर शाह जफर दीपावली को तिवहार के रूपे मनाते थे और इस अवसर पर आयोजित कारेक्रमों में बढ़ चड़ कर भाग लेते थे शाह आलम दूतिय के समय में समूचे शाही महल को दीपों से सजाया जाता था और लाल किले में आयोजित कारेक्रमों में हिंदू मुसल्मान दोनों भाग लेते थे दीपावली के दिन काजल बनाने की परंपरा है सरसो के तेल या घी के दियर से ये काजल बनाया जाता है और ऐसा माना जाता है कि इस काजल को आँखों में आंजने से किसी की बुरी नजर नहीं लगती और आँखों का तेज बढ़ता है ब्रहदा रण्यक उपनिशत की इस प्रार्थना में प्रकाश के इस महापर्व में जीवन उर्जा की परम ज्योति का आवाहन इस प्रकार किया गया है असतो मा सद गमें तमसो मा ज्योतिर गमें मृत्योर मा म्रतम गमें असत्य से सत्य की ओर अंधकार से प्रकाश की ओर मृत् शांती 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 वाई टिंग एंटरटेन्मेंट की दीपहतस रंखला की तीसरी कड़ी में आज हमने मुख्यपर्व दीपावली के बारे में बात की अगली कड़ी में चौथ दिन के तिवहार यानि अन्निकूत यानि गोवर्धन पुजा के महत्फ और इससे बंदिक मानिताओं के बारे में बात की जाएगी देखते रहें वाइट इंक एंटर्टेन्मेंट इसे लाइप करें सब्सक्राइब करें और अपती कॉमेंट्स भी दें धन्यवाद जोती पर दीपावली आपके लिए शुप हो मंगल मैं हूँ हापी दिवाली